समय सब कुछ बदल देता है, जरूरत सिर्फ सब्र की है। जीवन में क्या करना है ये रामायण सिखाती है, जीवन में क्या नहीं करना है ये महाभारत सिखाती है, और जीवन कैसे जीना है ये गीता सिखाती है। नमस्कार, मैं हूं Mohit Kamal Shrimali, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और रक्षाबंधन पर Vastu Raksha Sutra के इस विशेष एपिसोड में। सबसे पहले आप सभी भाई बहनों को रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब बात करते हैं कि रक्षा सूत्र यानी कि Vastu Raksha Sutra ये होता क्या है। तो भारतीय परंपरा में, या तो फिर ये बोला जाए कि इनके अनुसार रक्षाबंधन के दिन परिवार के पुरोहित जो होते हैं, पंडित जो होते हैं, वो लाल और केसरिया धागा लेकर के उसको मंत्रोच्चार से पवित्र करने के बाद में सदस्यों की कलाई यानी कि जो आपका हाथ है इस पे बांधते हैं, और इसी के साथ में घर का जो मेन गेट है, मुख्य द्वार है, वहां पर भी बाहर की तरफ इसे बांधा जाता है। मंत्रों की शक्ति प्राप्त हुए हुए ये धागे ब्रह्मांड में व्याप्त दिव्य शक्ति के प्रति प्रेम और श्रद्धा का उद्घोष तो करते ही हैं, साथ ही मुसीबत के समय ईश्वरीय सहायता को भी आकर्षित करते हैं। वास्तु शांति के समय भी रक्षा सूत्र भवन के चारों तरफ पंच ताराओं के रंगों का प्रतिनिधित्व करते हुए बांधा जाता है। ये पांच रंग कौन से हैं? सबसे पहले लाल रंग होता है जो कि मंगल ग्रह का प्रतीक है। फिर पीला रंग होता है जो कि गुरु ग्रह का प्रतीक है। हरा रंग जो कि बुध ग्रह का प्रतीक है। सफेद जो कि शुक्र ग्रह और चंद्रमा दोनों का प्रतीक है। और उसी के साथ में काला और नीला दोनों में से कोई भी हो सकता है जो आपकी कलावे के अंदर या तो फिर जिसे मौली बोला जाता है उसमें हो, तो वो शनि ग्रह को रिप्रेजेंट करता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के मुख्य द्वार पर बंधा ये रक्षा सूत्र आपके घर को दुर्भाग्य से और कई प्रकार के प्रॉब्लम्स जो होती है, आपत्तियां होती है, विपत्तियां होती है, उनसे बचाता है। शायद इसी वजह से इस त्योहार को हर बुराई से बचाने वाला पर्व कहा जाता है, क्योंकि भाई भी यही वचन देता है अपनी बहन को कि कोई भी विपत्ति हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, उसमें मैं तेरे साथ में खड़ा रहूंगा, तेरे ऊपर कोई आंच नहीं आने दूंगा।
जैसा श्री कृष्ण ने द्रौपदी के लिए किया था, तो वैसे ही रक्षा सूत्र आपके घर के लिए, आपके परिवार के लिए करता है। इसके बाद में बात आती है रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त कौन सा है। काफ़ी जगहों पे बहुत सारे कंफ्यूजन है। जो मैं आपको ये मुहूर्त बता रहा हूँ ये दिल्ली स्टैंडर्ड टाइम यानी कि जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम हमारा होता है उससे बता रहा हूँ, जो कि दिल्ली से कैलकुलेट किया जाता है। आप इसे दिल्ली देखिए, मुंबई देखिए, कैलकाटा देखिए या चेन्नई देखिए, यहाँ सारे टाइम जोन से जब आप देखेंगे तो जो मैं मुहूर्त बता रहा हूँ आपको ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेट रहेगा। तो 22 तारीख को पूर्णिमा पर रक्षाबंधन सुबह छह बज के सत्रह मिनट से शाम को पाँच बज के इकतीस मिनट तक है। सबसे पहले तो ये क्लैरिफाई कर लीजिए कि कब से कब तक है। तो छह बज के सत्रह मिनट से पाँच बज के इकतीस मिनट तक शाम के ये आपको समय अवधि मिली है। अब इसमें विशेष abhijit muhurat जो है वो है बारह बज के बीस मिनट से एक बजे तक का। ये आपको मिल रहा है लगभग चालीस मिनट। तो ये चालीस मिनट abhijit muhurat है, सबसे अच्छा माना जाता है, सबसे शुभ माना जाता है। इसके बाद में बात आता है अमृत के चौघड़िए का। जैसे शुभ चौघड़िया मुहूर्त होता है उसी में अमृत का चौघड़िया होता है। तो उसका समय है सुबह दस बज के सैंतालीस मिनट से बारह बज के सत्रह मिनट तक का। इसमें भी अगर आप रक्षाबंधन के लिए जाना चाहते हैं भाई के घर, या तो फिर इस समय के अंदर, इस समय अवधि के अंदर आप बांधते हैं तो ये शुभ है। इसी के साथ में विशेष abhijit muhurat मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, बारह बीस से एक बजे सबसे बेस्ट मुहूर्त जो है वो यही होगा। इसके बाद में दोपहर में आपको फिर से एक शुभ चौघड़िए का मुहूर्त मिलता है, वो है एक बज के सैंतालीस मिनट से तीन बज के सत्रह मिनट तक का। और यहाँ पे आपको खास तौर पे एक चीज़ का ख्याल रखना है, जो सारा समय मैंने आपको बताया है, आपको बताया था पाँच बज के सत्रह मिनट तक रक्षाबंधन का पर्व रहेगा ज़रूर, पर दोपहर में साढ़े चार बजे से लेके छः बजे तक ये जो डेढ़ घंटे की अवधि है इसको राहु काल बोला जाता है। यानी कि 22 तारीख को rahu kaal ka samay जो है वो साढ़े चार बजे से लेके छः बजे तक का है। इस समय में भूल करके भी राखी नहीं बांधते। तो जो भी आपके पास में मुहूर्त है वो दोपहर साढ़े चार बजे से पहले पहले तक के ही हैं। इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। अब बात करते हैं कि रक्षा सूत्र, मान लीजिए पुरोहित जी नहीं आए, पंडित जी नहीं आए, पर बांधना तो तो भी है, घर की सुरक्षा तो तो भी जरूरी है, घर वालों की सुरक्षा भी जरूरी है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं? तो फिर आपको रक्षा सूत्र बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले 22 तारीख को सुबह सुबह उठ के आपको अमृत बेला में स्नान कर सूर्य को जल चढ़ाना है, यानी कि सूर्य को अर्घ देना है। इसके बाद महादेव की आराधना करनी है और जिसके बाद शिवलिंग पर जल चढ़ाना है।
ये तो हो गया आसान सा काम। अब इसके बाद में बात आती है पांच रंग या तो फिर जिसे बोलते हैं पचरंगी जिसे बोला जाता है, वैसा धागा लेना है। आपको कोई भी किराने की शॉप पे आप चले जाइए या तो फिर जहाँ पे पूजा पाठ का सामान मिलता है वहाँ पे चले जाइए, हर जगह मिल जाएगा। कोई कलावा बोलता है, कोई मौली बोलता है, तो वो आप ले लीजिएगा। अब इस धागे को गंगा जल में डुबोना है, चंदन में इसको साफ करना है और हल्दी और केसर से इसको पवित्र करना है। ये करने के बाद में गायत्री मंत्र का आपको जाप करना है 108 बार और अपने घर के मुख्य द्वार पर गायत्री मंत्र का जाप करते हुए ही आपको ये अपने मेन गेट पर बाहर की तरफ, आप मान लीजिए कुंडी जो लगाते हैं आप बाहर, उस पर बांध सकते हैं, हैंडल है तो हैंडल पे बांध सकते हैं, उसके अलावा कोई भी दूसरी जगह है मेन गेट पे तो वहाँ पे आपको बांधना है। अब लोग बोलते हैं कि मेन गेट कौन सा हुआ, घर के बाहर फाटक है, मैं उसको मेन गेट मानूं, या जहाँ पे मैं घर के अंदर घुसता हूँ वहाँ पे लकड़ी का दरवाज़ा है उसे मेन गेट मानूं। तो यहाँ पे जो आपके घर में घुसने की जगह है आप उसे मानेंगे, ना कि घर की फाटक को, या तो फिर जो लोहे की आपने बनाई है कोई बड़ी सी दीवार उसको। इस बात का ध्यान रखना है। अब मुख्य द्वार पे ये बंधा, ये धागा जो है आपके घर को हर बुरी नज़र से, हर विपत्ति से, कोई भी बड़ी परेशानी आने वाली हो आपकी ज़िंदगी में, उससे बचाता है। ऐसा क्यों? तो घर के वातावरण पंच महाभूत जो कि होते हैं जल, वायु, पृथ्वी, आकाश और अग्नि, तो इन सबको आपके घर में संतुलित रखता है। सारे एलिमेंट्स जो हैं अगर वो बैलेंस रहेंगे तो प्रॉब्लम जो है वो काफ़ी हद तक अपने आप वहाँ पे ही सप्रेस हो जाती है। आपको कोई भी लाइफ में प्रॉब्लम होती है तो वो इन्हीं एलिमेंट्स के इम्बैलेंस होने की वजह से होती है। तो यहाँ पे ज्योतिष और वास्तु साथ साथ चलते हुए आपको ये सॉल्यूशन बता रहे हैं कि आप अपने घर की एनर्जी को कैसे बैलेंस करेंगे और उससे कैसे सारे घर वालों को और घर को प्रोटेक्ट करेंगे। ये रक्षाबंधन पर्व पर यानी कि 22 अगस्त को ही आपको ये उपाय करना है। श्रावण पूर्णिमा के और भी बहुत सारे उपाय हैं, उसमें से भी एक दो आपको और बता देता हूँ। श्रावण पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण कलाओं के साथ होता है और इस दिन पूजा उपासना करने से चंद्र दोष से मुक्ति भी मिलती है। चाहे जो लोग बहुत फिकल माइंडेड है, यानी कि हर दो मिनट में अपना दिमाग चेंज कर लेते हैं, या जो बच्चे पढ़ते नहीं हैं, जिनको गुस्सा बहुत आता है, तो ऐसे लोगों को ये जो उपाय बता रहा हूँ ज़रूर करना चाहिए है। तो श्रावणी पूर्णिमा का दिन दान पुण्य के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना गया है। अतः इस दिन स्नान के बाद या तो फिर जल्दी से जल्दी उठ जाइए, वहाँ पे उठते ही हाथों हाथ तैयार हो जाइए, स्नान कर लीजिए और उसके बाद में गाय को या तो फिर कोई भी पक्षी हो या कोई भी जानवर हो उसे चारा खिलाना है। चींटियों को और मछली को, इन सबको दाना खिलाना है। याद रखिएगा कि 22 अगस्त के दिन गौदान का बहुत ज़्यादा महत्व है और श्रावणी पर्व के दिन जो भी ब्राह्मण है जो जनोई पहनता है जनेऊ पहनने वाला ब्राह्मण वो धर्मावलंबी मन, वचन और कर्म की पवित्रता का संकल्प लेकर जनेऊ बदल देता है। ब्राह्मणों को यथाशक्ति दान दिया जाता है और भोजन कराया जाता है। और इस दिन भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी की पूजा का विधान भी है। तो अगर आप नहीं जानते थे ये चीज़ तो 22 अगस्त के दिन सुबह या तो फिर शाम को लक्ष्मी जी की और विष्णु जी की पूजा जरूर कीजिएगा। अब विष्णु लक्ष्मी के दर्शन से सुख, धन और समृद्धि ये सभी की आपको प्राप्ति होगी। और इस पावन दिन पर भगवान शिव, विष्णु, महालक्ष्मी, हनुमान इन सबको आपको रक्षा सूत्र अर्पित करना चाहिए। आशा करता हूं ये Vastu Raksha Sutra जो है ये आप भी बनाएंगे, जो विधि बताया हूं उसके जैसे ही बनाएंगे और अपने घर के गेट पर ज़रूर लगाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली यहाँ पे फोकस सिर्फ एक चीज़ पे है कि आपका भला कैसे हो। कई लोग कमेंट करते हैं कि आप तो वीडियो इसके लिए डालते हो कि आपको रुपए मिलते हैं, तो शायद उन्हें अभी तक मालूम नहीं है कि यूट्यूब काम कैसे करता है। उनको लगता है कि बस यूट्यूब हर किसी को देता है, तो ऐसा नहीं है मेरे दोस्त, और ना ही मैं उस पर्पस के लिए डालता हूँ। मेरा यहाँ पे पर्पस यही है कि जो भी देख रहा है इस एपिसोड को, जो भी इस एपिसोड पे क्लिक करे, उसकी ज़िंदगी में कुछ पॉजिटिविटी मैं ज़रूर ला सकूँ। बस इसी के साथ मैं हमेशा की तरह यही प्रार्थना करूँगा कि आप और आपका परिवार सुखी रहे, संपन्न रहे, समृद्ध रहे और घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनका साथ और आशीर्वाद हमेशा प्राप्त करता रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।